नमस्कार मित्रों, आप सभी का Om digital study YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। सर्वप्रथम आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 2023 में आयोजित सभी परीक्षाओं का संशोधित जो कैलेंडर जारी करके उनको 2024 में आपका प्रस्तावित है वो कर दिया है। तो ये आप सभी इसके बारे में जानकारी आपने प्राप्त कर ही ली होगी, लेकिन इस संबंध में कुछ डाउट है, कुछ आपके RPSC, RAS और असिस्टेंट प्रोफेसर को लेकर डाउट हैं, और कुछ ये जो भर्ती परीक्षाएं हैं इनमें कुछ अभ्यर्थियों को ये भी नहीं पता है कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन ले लिए हैं या किसके लेने हैं, तो वो भी चीज़ों का हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ आपके जो नए ज़िले परिवर्तित हुए हैं उसमें आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए इस भर्ती परीक्षाओं की तैयारी के लिए। इसके अलावा महत्वपूर्ण बात आपकी CET परीक्षा को लेकर भी है। तो ये जो CET का जो एग्ज़ाम है, मोस्टली आपकी एग्ज़ाम इसमें ऐसे हैं जो कि आपके CET के अंतर्गत करवाए जाने वाले हैं। तो क्या ये जो एग्ज़ाम है, ये जो कैलेंडर है, ये उसी 2022 वाली CET के तहत रहेगा या फिर 2024 में CET करवाई जा सकती है? तो इन चीज़ों का हम डिस्कस है वो करेंगे। तो देखिए, इसमें पहले हम बात करते हैं RPSC की भर्ती परीक्षाओं की, मेनली आपका असिस्टेंट प्रोफेसर और RAS की। तो इस कैलेंडर में इन्होंने जो एक महत्वपूर्ण स्टेटमेंट दिया है वो ये कहा है कि हमारी जो पहली प्राथमिकता है वो ऐसी भर्तियां जो कि उनके एग्ज़ाम हो चुके हैं और उनका अब परिणाम जारी करके उन अभ्यर्थियों को क्या है नियुक्ति देना है, तो ये इनकी क्या रही है प्राथमिकता इन्होंने बताया है। तो इससे ये बात जाहिर हो जाती है कि गवर्नमेंट ने इन संस्थाओं को ये आदेशित किया है, निर्देशित किया है कि आप नई भर्तियों को करने से पहले पुरानी जितनी भी जो वैकेंसीज हैं आपके द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए हैं उन अभ्यर्थियों को आप पहले है वो ज्वाइनिंग दे दो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इत्यादि जो भी काम करना है, रिजल्ट निकालना है तो वो आप निकाल करके उनको फाइनली है आप नियुक्ति दे दो। क्योंकि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो भी समय समय पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के आगे, RPSC के आगे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और इसी वजह से सरकार ने मुख्य जो प्राथमिकता है वो जो एग्ज़ाम हो चुके हैं उनको नियुक्ति देना दिया है। तो ये आपका सारे के सारी जो बात है ये आर RPSC पर भी लागू होती है। RPSC को भी इसी प्रकार से निर्देशित किया है कि आपके पास में जितनी भी भर्तियां हैं पेंडिंग हैं, उसमें जिनके एग्ज़ाम आपने करवा लिए हैं, जिनके इंटरव्यू इत्यादि करवा लिए हैं, तो उनको आप सबसे पहले क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा करके फाइनली आप उनको है वो नियुक्ति देवें, ठीक है।
तो महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आती है कि पहले वाली जो पेंडिंग वैकेंसीज हैं उन पर फोकस करने की। अब जो हमारी RAS की भर्ती एक अक्टूबर को इन्होंने एग्ज़ाम है वो डेट निकाली है, तो ये और एक है आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती। तो देखिए जाहिर सी बात है अब सरकार के पास में कितना एक महीने का समय है वो बचा है, उसके बाद में आपकी आचार संहिता है वो लग जाएगी। तो एक महीने में इनको जितनी भी पेंडिंग इनके पास में वैकेंसीज हैं उनको रिजल्ट जारी करके, रिजल्ट के साथ साथ में इनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा करके फाइनली इनका रिकमेंडेशन है वो संबंधित डिपार्टमेंट को भेजना है ताकि उनको नियुक्ति दी जाए। तो ये काफ़ी बहुत बड़ा काम है। इसलिए <clears throat> असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा की बात करें तो असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा आपकी एक दिन में संपन्न होने वाली नहीं है, पंद्रह से बीस दिन लग जाते हैं इस भर्ती परीक्षा को संपन्न होने में, क्योंकि इसका हाँ एक जीके का पेपर है वो एक दिन में करवाया जा सकता है, लेकिन जो सब्जेक्ट के पेपर है एक सब्जेक्ट में दो दो जो पेपर रहते हैं वो पेपर आपके किसी दो चार दिन में करवाए जाने संभव नहीं है। इसलिए निश्चित रूप से ये मानिए आप कि असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी तो 2024 में ही किया जाना है वो संभव हो पाएगा, ठीक है। लेकिन जब तक कैलेंडर ऑफिशियली जारी नहीं हो जाता है तब तक आप अपने पहले के अकॉर्डिंग ही तैयारी है इसके लिए करते रहें। दूसरी बात है RAS की, तो RAS में कोई किंतु परंतु आपका नहीं होना चाहिए। आप एक अक्टूबर को इसकी डेट है वो मान करके इसकी तैयारी करें, क्योंकि RAS के लिए बोर्ड के इस आरपीएससी के द्वारा पहले ही एक नोटिफिकेशन जारी हो गया है और उस नोटिफिकेशन में जो आपके जहाँ जहाँ एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाना है, इस प्रकार से कुछ संस्थाओं को इन्होंने निर्देशित भी किया है कि आप जो मैन पावर है उनकी व्यवस्था है वो करवाएं, और इसके लिए जो टाइम है वो भी एग्ज़ाम का टाइम भी इन्होंने दे दिया था, ठीक है। तो RAS की वैकेंसी आपकी जो प्रारंभिक परीक्षा है ये एक अक्टूबर को ही होगी, ये आप निश्चित तौर पर मान करके चलिए। इसके अलावा जेएलओ के लिए भी इन्होंने संशोधित कैलेंडर जारी किया था, तो संभावना है कि जेएलओ की परीक्षा भी निश्चित यानी कि इसी वर्ष में अक्टूबर के महीने में आपकी हो जानी चाहिए, ठीक है। तो RAS में आप बिल्कुल भी किसी भी प्रकार के बहकावे में ना आकर के आप एक अक्टूबर को इसकी एग्ज़ाम डेट मानते हुए तैयारी करेंगे, ठीक है। तो ये तो हो गई आपकी आरपीएससी की परीक्षाओं की। अब हम बात करते हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जो परीक्षाएं हैं, इन परीक्षाओं में आपकी कौन-कौन सी ऐसी परीक्षाएं हैं जिसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन है वो ले लिए हैं, क्या इन भर्ती परीक्षाओं के पदों में अभिवृद्धि होगी या फिर जो एग्ज़ाम्स CET में है तो देखा जाए तो सूचना सहायक हैं, तो ये इसका CET से कोई ताल्लुकात नहीं है, इसके लिए पहले ही फॉर्म है वो ले लिए गए हैं, अब सिर्फ एग्ज़ाम करवाना रहा है। और ANM JNM के लिए भी फॉर्म है जहाँ तक ले लिए हैं। एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र के लिए भी आपके फॉर्म भर चुके हैं, ठीक है। अब बाकी बात आती है ये जो कनिष्ठ लेखाकार, संगणक, ये भी इनके भी फॉर्म है वो ले लिए गए हैं, ठीक है। जो महिला पर्यवेक्षक हैं, उपकारापाल है, छात्रावास अधीक्षक हैं, ठीक है। इसके अलावा प्लाटून कमांडर, पर्यवेक्षक, छात्रावास अधीक्षक, कनिष्ठ सहायक, पटवारी, जिलेदार, ठीक है। तो ये कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ अभियंता यानी कि जेई की भर्ती, तो ये जो वैकेंसीज हैं इनके लिए आपके अभी तक नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं हुआ है। यानी कि आप मान करके चलिए छः नंबर से ऊपर ऊपर के बाद वाली जितनी भी वैकेंसी है इनके लिए नोटिफिकेशन आपका यानी कि फॉर्म भी आपसे क्या है भरवाए जाने हैं। तो अब इनके लिए जो फॉर्म है वो आपके ये मान के चलिए कि हो सकता मोस्टली आपके जो फॉर्म है वो भी 2021 में ही इनके लिए है वो भरवाएंगे, क्योंकि ये आपके मार्च तक तो लगभग फरवरी मार्च तक तो जिनके फॉर्म में जारी हो चुके हैं उनके एग्जाम करवा लेंगे, उसके साथ साथ में ये नोटिफिकेशन भी डालते रहेंगे, ठीक है। अब मेन बात है कि ये जो आपकी वुमेन सुपरवाइज़र की वैकेंसीज हैं, कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ अभियंता और ये ऐसी कुछ वैकेंसी है, तो आपकी जेई की वैकेंसी के लिए किसी CET की आवश्यकता है नहीं, ठीक है। बाकी ये जो जिलेदार है, पटवारी है, कनिष्ठ सहायक है, इसके अलावा प्लाटून कमांडर, पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती, तो ये सारी की सारी वैकेंसीज हैं, ये आपकी CET के अंतर्गत है वो आने वाली हैं। तो इसमें जिन्होंने CET का जो एग्ज़ाम है आपने किया है, पास किया है और उसमें आपके ठीक ठाक 50 परसेंटेज से ज़्यादा परसेंटेज बनने बन रहे हैं, तो आप इन भर्तियों का जो सिलेबस है इनके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। और जिनके ना भी बन रहे हैं उनको भी आप जिस भर्ती परीक्षा की तैयारी करना है, आपका लक्ष्य है कि मुझे ये लगना है, पटवारी लगना है या कनिष्ठ सहायक लगना है या वुमेन सुपरवाइजर, जो भी आपको बनना है, तो इसके सिलेबस को सबसे पहले तो आप प्राथमिकता देंगे। और उस सिलेबस की प्राथमिकता के साथ साथ में एक काम आप ये भी करेंगे कि CET का सिलेबस भी आप अपने पास में रखेंगे, टेंथ प्लस टू और आपका CET ग्रेजुएशन, क्योंकि ये वैकेंसी आपकी फरवरी मार्च 2024 में चूँकि आयोजित करवाई जा रही है, तो इस महीने में आपकी CET की एग्ज़ाम 2024 वाली भी हो सकती है, ठीक है।
और इस प्रकार से अगर सेम ही गवर्नमेंट है ये रिपीट रही तो आपकी CET भी रिपीट है वो होगी। और हो सकता है कि गवर्नमेंट चेंज हो जाए तो CET जैसे प्रावधान भी हटा दिए जाए। और इन वैकेंसीज में भी ये संभावना है कि अगर सेम ही गवर्नमेंट आ जाती है तो ये वैकेंसी का शेड्यूल भी यथावत रह करके जो इन्होंने कमिटमेंट किया है उसके अकॉर्डिंग ये वैकेंसी आयोजित भी करवाए, और गवर्नमेंट चेंज हो जाए तो उनके डिसीजन के आधार पर इन भर्तियों में कुछ उलटफेर भी हो सकता है। तो ये मेनली सरकार पर डिपेंडेंट है। लेकिन आप लोगों को इन भर्तियों में सिलेक्शन लेना है तो अभी आपको क्या है, अपनी तैयारी है वो स्टार्ट कर देनी चाहिए। और तैयारी वैसे आप कंटिन्यू करते ही आ रहे हैं तो उसी तैयारी के साथ साथ में आपको एक इम्प्रूवमेंट क्या करना है, एक इम्प्रूवमेंट ये करना है कि CET जो है, इस CET को भी आपको हल्के में नहीं लेना है, इसको भी सिलेबस आपका साथ साथ में अपनी मेज़ पर होना चाहिए। और CET में जो एक्स्ट्रा है आपका जो एग्ज़ाम का जो सिलेबस है उससे थोड़ा बहुत कुछ अलग है चीज़ें हैं, जैसे हिंदी इंग्लिश हो गया वो चीज़ें हैं, तो वो थोड़ा थोड़ा आप साथ में और उनकी है वो तैयारी साथ में करते रहें। और आपको थोड़ा सा ऑलराउंडर बनने की आवश्यकता है, क्योंकि इसमें सारे के सारे एग्ज़ाम है मार्च अप्रैल में है, ठीक है। और अगर आप किसी एक एग्ज़ाम को लेकर के बैठ गए कि मुझे तो पटवारी बनना है, मुझे तो सुपरवाइज़र बनना है, तो ये जो पटवारी है सुपरवाइज़र है, इनमें नंबर ऑफ पोस्ट है वो काफ़ी कम है। और अगर एक आप लेकर के तैयारी बैठ जाते हैं और उसमें क्या होता है कि फिर हो सकता है एक आध एग्ज़ाम में इस प्रकार से आपके फेवर में भी ना हो और उसमें किसी भी प्रकार की आपसे काफ़ी गलतियां भी हो जाती हैं, तो आपको विकल्प है वो थोड़े से ज़्यादा एक दो और रखने चाहिए। तो इसमें आपको क्या करना है, दो से तीन वैकेंसी आपको ऐसी ढूंढनी है, इसमें ऐसी आपको पकड़नी है जिसका सिलेबस लगभग लगभग सेम हो, और दूसरी बात है जिसमें एलिजिबिलिटी आप पूरी कर पा रहे हो, और तीसरी बात है उसके CET में भी आपका अच्छा स्कोर हो। अच्छा स्कोर नहीं है तो आप CET के सिलेबस, ये चूंकि इन भर्तियों के लिए ही CET का आयोजन हो रहा है तो CET आपकी इसी से ही है वो कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन साथ साथ में आपको कुछ एक्स्ट्रा जो CET में है, आप जिस भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उसमें CET का जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो पोर्शन है उनको आपको साथ साथ में लेते हुए चलना चाहिए। और आपको अब जो तैयारी है ये न्यू जो डिस्ट्रिक्ट है, इस न्यू डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग आपको अपनी प्रिपरेशन है वो करनी चाहिए, ठीक है। तो ये मेनली बात है, CET को साथ में लेते हुए चलेंगे आप और एक के साथ में एक दो भर्तियां और आप साथ में लेते हुए चलेंगे। और दूसरी, अब चूंकि किसी 2023 में RAS के अलावा कोई वैकेंसी ऐसी है नहीं, आ, हाउसिंग बोर्ड की वैकेंसी है, तो हाउसिंग बोर्ड वाले आप उसकी तैयारी करते रहें। 8 सितंबर से 11 सितंबर तक आपके एग्ज़ाम पूरे हो जाएंगे। दूसरी बात कि जिनकी ग्रेजुएशन हो चुकी है और RAS के लिए एलिजिबल है, तो वो आप एक महीना जो आपके पास में ये सितंबर पूरा बचा है तो इस सितंबर के महीने में आप क्या करें कि RAS की प्रिपरेशन करें। आप चूंकि जूनियर अकाउंटेंट की भी पहले कर रहे थे तो उसको भी एक बार आप छोड़ करके RAS की प्रिपरेशन करें, क्योंकि RAS प्रारंभिक परीक्षा अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आपके पास में एक और सुनहरा विकल्प आपके सामने हो जाता है और उसमें आपके पास में काफ़ी समय है। तो इन भर्ती परीक्षाओं की तैयारी के साथ साथ में आप थोड़ा बहुत रिटर्न की तैयारी है वो करते हैं तो हो सकता है पटवारी बनने से, एलडीसी बनने से आप एक RAS अधिकारी बन जाए। ठीक है, तो अभी आपको मेनली RAS को प्राथमिकता देनी है, जो ग्रेजुएशन जिनकी कंप्लीट हो चुकी है तो एक महीने में आप RAS दीजिए, बाकी RAS का सिलेबस आप कंप्लीट करेंगे तो बाकी वाले आपके ऑटोमेटिकली हो ही जाएंगे। ठीक है, तो ये मेनली आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण मेरे जो अपने विचार सुझाव जो देने का प्रयास किया। बाकी तैयारी जो करना है वो आप स्वयं को ही करनी है और आपके जिस प्रकार से जो आपका दिल कहता है उसी प्रकार से आप है वो तैयारी करनी है। लेकिन कुछ जो सुझाव इनको आप अगर इनपुट करेंगे अपने प्रिपरेशन के दौर में तो निश्चित रूप से आप और अच्छा है वो कर पाएंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और भी आपके कोई डाउट हो, सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और हमने RPSC और कर्मचारी चयन बोर्ड के प्रीवियस पेपर्स का जो सॉल्यूशन है उसका भी स्टार्ट अब हमने यूट्यूब पर किया है, तो आप शाम वाले लाइव सेशन से है वो जुड़ सकते हैं। अभी हम वैसे आरएचबी के एग्ज़ाम को फोकस करते हुए हमारा जो सेशन है वो RSSB के PYQs का है और 11 सितंबर के बाद में हम आपके काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही है कि सर RPSC के PYQs भी करवाएं RAS को मद्देनज़र रखते हुए, तो हम 11 सितंबर जब RHB का एग्ज़ाम हो जाएगा तो हम RPSC पर भी आएंगे और RPSC के भी बेहतरीन सवालों का सॉल्यूशन नए जिलों के अनुसार करेंगे। आपको तैयारी भी नए जिलों के अनुसार ही करनी है। साथ साथ हम जल्द ही विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए राजस्थान सामान्य ज्ञान, जिसमें राजस्थान इतिहास, कला, संस्कृति, भूगोल और राजस्थान की राजनीतिक प्रशासनिक जो व्यवस्था है, इनकी ए, हमारी जो क्लासें हैं एक डेडिकेटेड कोर्सेज हम लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसमें आपको एक ही जगह सारा कुछ बेहतरीन कंटेंट है वो मिल जाएगा कोर्स के रूप में। तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे mobile application Om digital study learning application और टेस्ट सीरीज एप्लीकेशन को डाउनलोड करके। इसकी जानकारी हम टेलीग्राम के चैनल के माध्यम से आपको समय समय पर प्रोवाइड करवाते रहेंगे, तो आप Telegram Channel भी हमारा अवश्य ज्वाइन करें। Thank you so much to all of you. बहुत बहुत धन्यवाद।